Annapurna ke Vyanjan में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताते हैं Mango Icecream. आम का सीज़न चल रहा है, इस समय आम की बहुत ही स्वादिष्ट और जायकेदार आइसक्रीम बनती है। उसके लिए सामान ले लें। एक कप दूध ले लिया है, एक आम को आधे टुकड़ों में काट लिया है और आधा आम मिक्सी में ग्राइंड करने के लिए रख दिया है। दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लिया है, एक कटोरी शक्कर ले ली है, एक चम्मच अरारोट ले लिया है, दो चम्मच मलाई ले ली है। देखिए इधर फ्राई पैन या कढ़ाई रख दी है आंच पे, उसको हल्के फ्लेम पे एक कप दूध डाल दिया है। इसको लगातार चलाते रहिए। दूध को उबालना है। ये देखिए दूध को उबाला जा रहा है। ये दूसरी तरफ जो कस्टर्ड पाउडर रखा है उसमें हल्का पानी डालकर उसको घोल लें, अच्छी अच्छी तरह से घोलें उसको, इसमें उससे उसमें फुटकी ना रह जाए। देखिए ये घोला जा रहा है। हमारी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इससे आपको हमारे हर रेसिपी का वीडियो टाइम टाइम से मिलता रहे। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। देखिए ये कस्टर्ड पाउडर घोला जा रहा है, इसमें फुटकी ना रहे तब तक उसको घोलते रहें। घोलने के बाद इस कस्टर्ड पाउडर को दूध में मिलाया जाएगा। देखिए ये दूध में मिलाया जा रहा है। दूध लगभग उबल चुका है, इसमें कस्टर्ड पाउडर मिला दिया है। इसको लगातार चलाते रहिए। ये देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है। आइसक्रीम जिस तरह से गाढ़ी बनती है उस तरह से ये आइसक्रीम का पेस्ट बनना शुरू हो गया है। हमारी रेसिपी की ये विशेषता रहती है, हम घरेलू सामग्री का उपयोग सबसे ज़्यादा करते हैं। बाज़ार के तीखे मसाले का उपयोग बहुत कम से कम करते हैं, जिससे आपका स्वास्थ्य अच्छा बना रहे। देखिए कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद ये गाढ़ापन आना शुरू हो गया है। इसको लगातार चलाते रहिए, मध्यम आंच रखिए। इसमें खोल आ रही है और लगातार चलाया जा रहा है। चलाने में ज़रा भी लापरवाही न करें, नहीं तो ये सब लग जाएगा। इसमें आधी कटोरी शक्कर डाल दी है। आधी कटोरी शक्कर मिक्सी में जो आम को ग्राइंड करने के लिए रखा है उसमें डाली जाएगी। ये देखिए शक्कर डालने के बाद तो बहुत ही सावधानी रखें, लगातार चलाते रहें, नहीं तो ये नीचे आपके फ्राई पैन में लग सकता है। आधी कटोरी शक्कर इसमें डाल दी है। यह आम को ग्राइंड करने की तैयारी है।
हमारे कई व्यूअर्स हमें कमेंट कर रहे हैं कई रेसिपी की जानकारी देने के लिए, उन्हें जल्दी ही हम नई रेसिपी की जानकारी देंगे। आपको भी किसी रेसिपी की जानकारी चाहिए हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। इस आम को मिक्सी में ग्राइंड किया जा रहा है। इधर देखिए ये पेस्ट तैयार है, गाढ़ेपन पे आ गया है। और इधर आम ग्राइंड किया हुआ रखा है, इसको आंच पे से निकाल नीचे रख दिया है हल्का ठंडा होने के लिए। ठंडे होने की इसकी प्रतीक्षा की जा रही है, लगातार चलाया जा रहा है। इसमें अरारोट भी मिला दिया है। ठंडा होने के बाद इसको जार में पलट दें, जिसमें आम आपने ग्राइंड किए हैं, आम पीसे हैं, उसी में पलट के और इसको फिर से मिक्सी में ग्राइंड कर लें। ये मलाई डाल दी है, इससे इसका स्वाद जो है बहुत ही जायकेदार और बहुत ही लजीज हो जाएगा। ये देखिए मिक्सी में ये पिसी हुई इलायची भी डाल दी है इसमें, इससे बहुत ही अच्छी सुगंध आएगी, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगी आपकी आइसक्रीम। ये मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। देखिए इस तरह का <clears throat> ये पेस्ट बन गया है। थोड़ा गाढ़ेपन पे है, इस पर पानी मिला दें, पानी मिला के उसको दोबारा से ग्राइंड कर लें, इससे थोड़ा सा पतला हो जाए। ये देखिए इस तरह का हो जाए। और ये बर्तन में डाला जा रहा है, जिस बर्तन में आइसक्रीम आपको जमानी है उस बर्तन में पूरा उड़ेल दिया है। इसको फ्रिज में आठ से दस घंटे के लिए आइस सेक्शन में रख दें। आपकी आइसक्रीम बहुत ही लजीज, बहुत ही शानदार जमेगी, खाने में बहुत स्वादिष्ट होगी। इसके ऊपर से सारे ड्राई फ्रूट डाल दें, काजू, किशमिश, बादाम, तरबूज के बीज, छुआरे, पिस्ता या जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद है वो डाल दें। और जो आम के पीस कटे हुए रखे हैं उनको भी डाल दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने से आपको हमारी सभी रेसिपी की जानकारी समय से मिलती रहेगी। देखिए कितना अच्छा लुक आया है, कितनी सुंदर लग रही है आइसक्रीम। ये जमने के लिए तैयार है। धन्यवाद।